Hello friends, my name is Dharmendra Verma और आप देख रहे हैं Verma Technical Learning. आज का हमारा टॉपिक है Chhattisgarh current affair. 26 फरवरी 2022 का करंट अफेयर है दोस्तों। तो आप वीडियो को बिल्कुल भी पॉज मत कीजिएगा क्योंकि सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। आपको एग्जाम हॉल में इसी क्वेश्चन आपको रिपीटेड मिलेंगे, तो आप वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिए। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं डेली करंट अफेयर और छत्तीसगढ़ जीके के लिए, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहें। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा क्वेश्चन है, राज्य में आयोजित माता मावली मेला 2022 में विलुप्त होने होते किस नृत्य को देख दर्शकों ने खूब प्रशंसा मिले? ऑप्शन एक है लोकरेंग नृत्य, ऑप्शन दो है राउत नाच, ऑप्शन बी है सुआ नृत्य और ऑप्शन चार है इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, कोकरेंग नृत्य। राज्य में आयोजित माता बावली मेला 2022 में विलुप्त होते किस नृत्य को देख दर्शकों ने खूब प्रशंसा मिली? तो आंसर में आप लोग किसे टीक मार लगाओगे? कोकरेंग नृत्य। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से समझते हैं दोस्तों, विलुप्त होते कोकरेंग नृत्य को दर्शकों की प्रशंसा मिली। माता मावली मेला की शुरुआत दिनों की स्थानीय 87 आदिवासी लोक नर्तक दलों ने अपनी लोक सेवा, कला और संस्कृति की छवा बिखेरी। सेकंड हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, छत्तीसगढ़ राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के उपाध्यक्ष ने पदभार ग्रहण किए वे कौन हैं? ऑप्शन ए है उमेश राठौर, दूसरा है सानिब ठाकुर, तीसरा है श्री आर एन वर्मा और चौथा है श्री आर एन कश्यप। तो सही आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर तीन को आप लोग सिलेक्ट करेंगे, श्री आर एन वर्मा। छत्तीसगढ़ राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष के पदभार ग्रहण किया वे कौन है? तो आंसर में आप लोग किसे टीक मार लगाओगे? Shri R N Verma. Point of view के हिसाब से देखते हैं दोस्तों, छत्तीसगढ़ राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष श्री आर एन वर्मा ने अपना पदभार ग्रहण कर लिया है। श्री वर्मा को राज्य मंत्री का दर्जा प्रदान किया गया है। तीसरा है श्री वर्मा का कार्यकाल छत्तीसगढ़ राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग अधिनियम 2020 की धारा चार की उपधारा एक के अनुसार राज्य सरकार के प्रसाद पयत तक रहेगा। थर्ड हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, प्रदेश में कब से कब तक शिशु संरक्षण माह का आयोजन किया जाएगा? ऑप्शन ए है एक से चार मार्च 2022, ऑप्शन दूसरा है 4 मार्च से 8 अप्रैल 2022 और ऑप्शन तीन है 8 से 12 मार्च 2022 और ऑप्शन सी डी है 12 से 16 मार्च 2022। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी को आप लोग सिलेक्ट करेंगे, 4 मार्च से 8 अप्रैल 2022। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से देखते हैं दोस्तों, प्रदेश में 4 मार्च से 8 अप्रैल तक शिशु संरक्षण माह का योज आयोजन किया जाएगा। सेकंड पॉइंट है 9 माह से 5 वर्ष तक के 26.4 लाख बच्चों को विटामिन ए की खुराक दी जाएगी। थर्ड पॉइंट है साथ ही प्रदेश भर के 6 माह से 5 वर्ष तक के 24 लाख तीस हजार बच्चों को आयरन एवं कोलिक एसिड सिरप भी वितरित की जाएगी। I hope दोस्तों क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यूक्रेन में उत्पन्न संकट को ध्यान में रखते हुए वहां प्रवासित छत्तीसगढ़ लोगों की सहायता एवं समन्वय के लिए किन्हें नोडल अधिकारी नियुक्त किया गया है? ऑप्शन ए है डॉक्टर गणेश त्रिपाठी, ऑप्शन बी है डॉक्टर गणेश सिंह और ऑप्शन डी सी है डॉक्टर गणेश मिश्रा और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी सी को आप लोग सिलेक्ट करेंगे, doctor Ganesh Mishra. Point of view के हिसाब से देखते हैं, छत्तीसगढ़ के लोगों की सहायता एवं समन्वय के लिए छत्तीसगढ़ भवन नई दिल्ली आवासीय आयुक्त कार्यालय के संपर्क अधिकारी डॉक्टर गणेश मिश्र को नोडल अधिकारी नियुक्त किया गया है। थर्ड हमारा पॉइंट है, यूक्रेन में उत्पन्न संकट को देखते हुए वहां मौजूद छत्तीसगढ़ के लोगों की मदद के लिए हेल्प सेंटर स्थापित किया गया है। I hope दोस्तों क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, रविवी के शोधार्थी किसने छत्तीसगढ़ की राजधानी के महा 26 किलोमीटर दूर मुर्रा गांव में सूर्य की मूर्ति, स्त्री इम्भम और जैन तीर्थकर की खोज की है? ऑप्शन ए है ढाल सिंह, दूसरा है ढाल सिंह और तीसरा है ढाल सिंह देवांगन और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या है दोस्तों इसका? ऑप्शन नंबर सी को आप लोग सिलेक्ट करेंगे, ढाल सिंह देवांगन। रविवी के शोधार्थी किसने छत्तीसगढ़ की राजधानी में महा 26 जनवरी किलोमीटर दूर मुर्रा गांव में सूर्य की मूर्ति स्तंभ, स्त्री स्तंभ और जैन तीर्थकर की खोज की है? तो आंसर में आप लोग किसे टीक मार लगाओगे? Dhal Singh Dewangan. Option number C इसका करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों।
छत्तीसगढ़ से किसे राष्ट्रीय बाल वीरता पुरस्कार मिलेगा? तो किसे मिलेगा? Amar Jyoti. Point of view के हिसाब से देखते हैं दोस्तों, छत्तीसगढ़ के अमर ज्योति को राष्ट्रीय बाल वीरता पुरस्कार मिलेगा। सेकंड पॉइंट है, भारतीय बाल कल्याण परिषद ने घोषणा की है। थर्ड हमारा पॉइंट है, छत्तीसगढ़ के अमन ज्योति जाहिरे का राष्ट्रीय बाल वीरता पुरस्कार वर्ष 2021 प्रदान किया जाएगा। और फोर्थ हमारा पॉइंट है, भारतीय बाल कल्याण परिषद नई दिल्ली ने कोरबा जिले निवासी अपन अमर युक्ति का चयन इस पुरस्कार के लिए किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। कल मैं इस क्वेश्चन को रिपीट किया था, आज भी इसको रिपीट करूंगा। राज्य सरकार की ओर से ट्राइफेड और छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज संघ के सहयोग से कितने प्रकार के लघु वनोपज का समर्थन मूल्य निर्धारित कर वन धन योजना में संग्रहण एवं लघु वनोपज का प्रसंस्करण किया जा रहा है? साठ प्रकार के, इकसठ प्रकार के, बैसठ प्रकार के, तिरसठ प्रकार के। तो इसका आंसर मैं कल भी बताया था, आज भी बता देता हूं दोस्तों, इकसठ प्रकार के। कितने प्रकार के प्रसंस्करण किया जा रहा है? इकसठ प्रकार के। ऑप्शन नंबर दो को आप लोग सेलेक्ट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। छत्तीसगढ़ के दुर्ग में निर्मित नए वायरोलॉजी लैब को मिलाकर प्रदेश के कितने शासकीय लैब में आरटीपीसीआर जांच की सुविधा हो गई है? बारह शासकीय लैब, तेरह शासकीय लैब, चौदह शासकीय लैब, पंद्रह शासकीय लैब। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए को आप लोग सिलेक्ट करेंगे, बारह शासकीय लैब। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से समझते हैं दोस्तों, इस नए लैब को मिलाकर अब प्रदेश के बारह शासकीय लैब में आरटीपीसीआर जांच की सुविधा हो गई है। स्वास्थ्य मंत्री श्री टी एस सिंहदेव की दुर्ग में नवनिर्मित बायोलॉजी लैब का उद्घाटन किया। कल का हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, राजीव युवा मितान क्लब में कितने आयु वर्ष के बच्चों की सदस्य बनने की योग्यता रखेंगे? दस से बीस वर्ष, दूसरा है बीस से तीस वर्ष, पंद्रह से चालीस वर्ष, पंद्रह से पचास वर्ष। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? पंद्रह से चालीस वर्ष। राजीव युवा मितान क्लब में कितने आयु सीमा के बीच के लोगों की सदस्य बनने की योग्यता रखते हैं? पंद्रह से चालीस वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं दोस्तों।
छत्तीसगढ़ में कहाँ नई दिल्ली इंडिया गेट की तर्ज पर छत्तीसगढ़ अमर जवान ज्योति की स्थापना की जाएगी? रायपुर, बिलासपुर, बस्तर, सुकमा। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए को आप लोग सिलेक्ट करेंगे, रायपुर। छत्तीसगढ़ में कहाँ नई दिल्ली इंडिया गेट की तर्ज पर छत्तीसगढ़ अमर जवान ज्योति की स्थापना की जाएगी? तो आंसर में आप लोग किसे टीक मार लगाओगे? रायपुर आ जाएगा दोस्तों। आज का हमारा क्विज है दोस्तों, छत्तीसगढ़ सरकार की हाफ बिजली बिल योजना प्रदेश के लाखों घरेलू बिजली उपभोक्ता को बिजली बिल में कितने प्रतिशत की छूट प्रदान लाभ मिल रहा है? ऑप्शन आप लोगों के सामने है दोस्तों, आप लोग मुझे इसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। छत्तीसगढ़ सरकार की हाफ बिजली बिल योजना प्रदेश के लाखों घरेलू बिजली उपभोक्ता को बिजली बिल में कितने प्रतिशत छूट का लाभ मिल रहा है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य में इस साल कितने हेक्टेयर रकबे में रबी फसल की बोनी का लक्ष्य निर्धारित है? ऑप्शन आप लोगों के सामने है दोस्तों, इसका भी आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। I hope कि वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, तो एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए डेली करंट अफेयर और जीके के लिए। मैं मिलता हूं अगला करंट अफेयर में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching my video दोस्तों।